Good morning students maths में Chapter सिक्स कर रहे हैं हम Fun with give and take और आज इसमें हम टॉपिक करेंगे check the subtraction using addition यानी कि आप माइनस करेंगे सब्सट्रैक्ट करेंगे माइनस करेंगे और फिर चेक करेंगे कि माइनस करने के बाद जो आपका आंसर आया है वो करेक्ट है या, या नहीं। और वो कैसे चेक करेंगे? एडिशन का यूज़ करके यानी कि प्लस का यूज़ करके। अब कैसे करेंगे इसको? देखिए मान लीजिए आपके पास फाइव कैंडीज़ हैं फोर फाइव ये हो गया आपके पास फाइव कैंडीज़ और इसमें से आपने थ्री कैंडीज़ को माइनस कर दिया, हटा दिया तो आपके पास कितनी कैंडीज़ बची? टू कैंडीज़ बची। तो अब आपके पास टू कैंडीज़ कैसे बची थी फाइव में से जब आपने थ्री कैंडीज़ को माइनस किया था? लेकिन अगर हम दोबारा से टू कैंडीज़ में अगर थ्री कैंडीज़ को हम फिर से ऐड कर दें, जोड़ दें तो हमारे पास कितनी कैंडीज़ आनी चाहिए? फाइव कैंडीज़ आनी चाहिए। और फाइव कैंडीज़ अगर आ जाता है तो इसका मतलब हमने जो ये टू कैंडीज़ वाला आंसर निकाला है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो हम अगर इसमें ऐड कर देंगे टू कैंडीज़ और थ्री कैंडीज़ को तो हमारा कितना आ जाएगा? फाइव कैंडीज़ हमारा आ जाएगा, जो कि हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसको इसी तरीके से हम करेंगे, जैसे फ़र्स्ट क्वेश्चन है। फ़र्स्ट क्वेश्चन में आपको फिफ्टी सेवन में से माइनस करना है थर्टी को। फिफ्टी सेवन में से आप जब थर्टी को माइनस करेंगे तो आपके पास आ गया ट्वेंटी सेवन। अब ट्वेंटी सेवन करेक्ट है यानी कैसे चेक करेंगे? एडिशन का यूज़ करके। और कैसे? ट्वेंटी सेवन कैसे आया है आपका? ट्वेंटी सेवन आपका कैसे आया है? जब आपने थर्टी को माइनस किया है। किसको माइनस किया है? थर्टी को माइनस किया है किसमें से? फिफ्टी सेवन में से। तो अगर आप ट्वेंटी सेवन में फिर से थर्टी को ऐड कर देंगे तो आपका आंसर फिफ्टी सेवन आना चाहिए। अगर फिफ्टी सेवन आपका आंसर आता है तो इसका मतलब जो आपने सब्सट्रैक्ट किया है, जो आपने माइनस किया वो बिल्कुल करेक्ट है। तो देखते हैं ऐड करके seven and two plus three five, fifty seven, तो हमारे पास फिफ्टी सेवन आ गया, तो यानी कि हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी तरीके से सेकंड में एक और देखते हैं हम क्वेश्चन। सेकंड में आपको सिक्सटी में से माइनस करना है टेन को, तो माइनस कर देते हैं हम, तो ये आ गया आपका फिफ्टी। अब फिफ्टी आपका आंसर कैसे आया है? क्योंकि आपने टेन को माइनस किया था, किसमें से माइनस किया था? सिक्सटी में से। तो अगर आप फिफ्टी में से फिफ्टी में टेन को ऐड कर देंगे तो सिक्सटी आना चाहिए, और अगर सिक्सटी आता है तो यानी कि आपने जो माइनस किया वो बिल्कुल करेक्ट है। तो जब हम ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आ गया सिक्सटी, तो यानी कि बिल्कुल हमारा करेक्ट है। तो बेटा ये सिंपल है बहुत ज़्यादा। जब आप माइनस करेंगे इस तरीके से माइनस करते नीचे आते हैं, उसी तरीके से अगर आप इसके अपोजिट जाएं, यानी कि अगर आप ऊपर जाएं, ऊपर की तरफ जाएं, तो आपका सेम आंसर आ जाएगा। यानी कि जब आप सिक्सटी में से टेन को माइनस किया तो फिफ्टी आ गया। अब इसी तरीके से फिफ्टी में आपने टेन को ऐड किया तो आपका सिक्सटी आ गया। ओके, इसी तरीके से ये क्वेश्चंस आपको सारे करने हैं। बहुत इजी है, बहुत इंटरेस्टिंग है। Good luck.